सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं आपके सीबीएसई बोर्ड की 12th class की datesheet के बारे में। I guess आप में से कुछ लोगों को पता होगा कि आपकी जो datesheet है वो रिलीज़ हो चुकी है, बट अगर आपको नहीं पता है तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग आपकी datesheet डिस्कस करने वाले हैं। चाहे फिर आप आर्ट्स से हैं, साइंस से हैं, कॉमर्स से हैं, हम तीनों ही स्ट्रीम्स की datesheet जो है आज की इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। और देखिए, वैसे जो आपके एग्जाम है बेसिकली वो फरवरी से स्टार्ट होकर के सेकंड ऑफ अप्रैल तक आपके चलने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है कि जो मेजर एग्जाम्स हैं मैं उनकी डेट्स आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि देखिए सीबीएसई बोर्ड्स के अंदर भी आपको सौ से भी ज़्यादा सब्जेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं, बट आप सभी को सभी जो एग्जाम्स होते हैं उनको आप टारगेट नहीं कर रहे होते हैं, आप टारगेट कर रहे होते हैं मेन एग्जाम्स को, राइट। और जो बाकी जैसे कि रीजनल लैंग्वेज के कुछ एग्जाम्स होते हैं उनको कुछ स्टूडेंट्स टारगेट करते हैं, बट मेजोरिटी जो स्टूडेंट्स होते हैं वो कुछ ही सब्जेक्ट्स को टारगेट करते हैं जो कि पंद्रह या सोलह के अंदर अंदर होते हैं। तो वही जो सारे के सारे मेन सब्जेक्ट्स हैं उनकी डेट्स मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। बाकी आपको जो रीजनल लैंग्वेजेस वगैरह है वो भी आपको स्क्रीन पर दिखी जाएगा, बट हम डिस्कस करेंगे सिर्फ और सिर्फ मेजर एग्जाम्स की डेट्स के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, मतलब शुरू हो चुकी है ऑलरेडी, थोड़ा सा प्रोसीड करते हैं इसको आगे। <laughs> सो देखिए, आपकी जो, अ, अ, आपके जो एग्जाम्स है वो बेसिकली फिफ्टीन ऑफ फरवरी से स्टार्ट होंगे एंड सेकंड ऑफ अप्रैल को आपके खत्म होने वाले हैं। तो अगर मैं मेन एग्जाम्स की बात करूँ तो नाइनटीन ऑफ फरवरी को आपके हिंदी का एग्जाम है, इसके अलावा ट्वेंटी सेकंड ऑफ फरवरी को जो आपकी इंग्लिश का एग्जाम है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ फरवरी को आपका केमिस्ट्री का एग्जाम है, ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी की बात करें तो यहाँ पर आपका फिर ज्योग्राफी का एग्जाम है, फोर्थ मार्च को आप देख सकते हैं आपके फिजिक्स का एग्जाम है, इसके अलावा नाइन्थ मार्च की अगर मैं बात करूँ तो फिर आपका मैथमेटिक्स का एग्जाम है, फोर्टीन मार्च को आपके रीजनल लैंग्वेजेस के एग्जाम्स हैं, जो भी रीजनल लैंग्वेज आप अगर आपने ली हुई है तो कोई। इसके अलावा एटीन्थ मार्च को आपके इकोनॉमिक्स का एग्जाम है, इसके अलावा बायोलॉजी का एग्जाम है नाइनटीन्थ मार्च को, ट्वेंटी सेकंड मार्च को आपके पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम है, ट्वेंटी थर्ड मार्च को अकाउंटेंसी का है, then इसके बाद ट्वेंटी सेवन्थ को बिजनेस स्टडीज़ का है, फिर ट्वेंटी एट्थ मार्च को आपके, अ, हिस्ट्री का एग्जाम है, then इसके अलावा फर्स्ट अप्रैल को आपके सोशोलॉजी का एग्जाम है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले जो एग्जाम्स है वो किसके खत्म हो रहे हैं, जिन स्टूडेंट्स के पास मान लीजिए पीसीएम है उनके तो एग्जाम बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे, उनके एग्जाम ऑलमोस्ट नाइन्थ मार्च को खत्म हो जाएंगे। बट जिन स्टूडेंट्स के पास, अ, आर्ट्स है तो उनके एग्जाम्स फर्स्ट ऑफ अप्रैल तक चलने वाले हैं। इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स बायोलॉजी है उनके नाइनटीन्थ को खत्म हो जाएंगे, और जहाँ तक बात है आर्ट्स वालों के काफ़ी लंबे यहाँ पर चलने वाले हैं। <laughs> तो आप मुझे बताइए कि भाई आपके एग्जाम्स की जो डेट्स हैं आप सेटिस्फाई हो या फिर नहीं हो। इसके साथ साथ देखिए आपके जब एग्जाम्स खत्म हो जाएंगे उसके बाद आपको एक महीने का टाइम मिलने वाला है सीयूईटी की प्रिपरेशन करने के लिए। उसके अलावा बाद आपका सीयूईटी एग्जाम होता है, लगभग एक महीने का गैप आपको मिल जाता है, उसके अंदर आपको अपनी तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से करनी होती है। कुछ स्टूडेंट्स अभी से भी तैयारी अपनी शुरू कर देते हैं, कुछ स्टूडेंट्स एग्जाम्स के बाद भी करते हैं। आप देख लीजिए कि आपके अंदर क्या पोटेंशियल कि आप एग्जाम के बाद भी कर सकते हैं, फिर आपको अभी से शुरू करनी चाहिए, वो आप, अ, डिसाइड कीजिएगा। इसके अलावा देखिए अगर आप वैसे सीयूईटी की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो हम लोग आपकी कंप्लीट सीयूईटी की प्रिपरेशन भी करवाते हैं। हमारी वेबसाइट है class desk डॉट इन, आपको वहाँ पर जाना है और वहाँ पर जाने के बाद आपको सारे सारे कोर्स की डिटेल्स मिल जाएंगी, या फिर जो व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है आप एक काम कीजिएगा, आप इस पर एक हेलो सेंड कर दीजिएगा, हम लोग आपको कोर्स की डिटेल्स एंड डेमो लेक्चर सेंड कर देंगे। अगर आपको डेमो सही लगता है तो आप भी अपनी तैयारी आज से ही हमारे साथ शुरू कर सकते हैं। बस यही था इतनी इस, इस वीडियो के अंदर, बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।